जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Gyan RBL में। दोस्तों आज हम बात करेंगे जो ओलंपिक में हमें पदक मिलते हैं, चाहे वो आपका स्वर्ण पदक हो, रजत पदक हो या फिर कांस्य पदक हो, ठीक है। जैसा कि आपको पता है कि भारत को टोटल सात पदक मिले हैं, जिनमें से एक स्वर्ण पदक जीता है किसने, नीरज जी ने, ठीक है। तो उनके बारे में बात करेंगे कि भैया जो स्वर्ण पदक मिलता है इसकी, इसको अगर बाजार में बेचा जाए तो इसकी वैल्यू क्या होगी। आपको पता है कि देखिए स्वर्ण पदक की वैसे देखें दोस्तों तो कोई भी कीमत नहीं होती, किसी भी प्राइस की दोस्तों कोई कीमत आप लगा नहीं सकते हैं। फिलहाल अगर हम बात करें अगर इसको बेचा जाए, ठीक है, तो कितने रुपए बाजार में मिलेंगे। और ये क्या जो है स्वर्ण पदक जो होता है ये क्या पूरा सोने का होता है, कांस्य पदक पूरा कांस्य का होता है, सिल्वर पदक क्या पूरा चांदी का होता है। तो इसके बारे में हम बात करने वाले हैं। तो वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, तो वीडियो को दोस्तों शेयर कर देना दोस्तों के साथ, ठीक है, और चैनल सब्सक्राइब भी कर लेना। इसके बारे में हम देखने वाले हैं। आपको बता दें एक बार कि भारत ने टोटल सात पदक जीत करके कौन सा स्थान हासिल किया है, तो फोर्टी सेवन्थवां स्थान हासिल कर लिया है, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को, देखते हैं कि क्या गोल्ड मेडल पूरा गोल्ड का होता और अगर इसे बाजार में बेचा था तो कितने रुपए का बिकेगा। चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आपको ये गोल्ड मेडल दिख रहा है जो कि हमारे यहाँ से दोस्तों नीरज चोपड़ा ने जेवलिन थ्रो में हासिल किया। अगर कभी इसको बेचना पड़ता है, देखिए आपको पता है कि गोल्ड मेडल जो मेडल मिलता है दोस्तों उसकी आप ज़्यादा कीमत नहीं लगा सकते, मगर उसके द्वारा जो सम्मान मिलता है, ठीक है, उस देश के द्वारा उसे भुलाया नहीं जा सकता। आपको पता भी होगा कि सरकार बहुत ज़्यादा पैसे देती है और देना भी चाहिए, क्योंकि इससे क्या होगा दोस्तों, खेल को प्रोत्साहन मिलेगा। तो चलिए देखते हैं दोस्तों ये ओलंपिक जो कि आपको पता है कि टोक्यो में हुआ, तो इस बार के गोल्ड क्या है दोस्तों थोड़ा सा अलग है, दिखाते हैं आपको, बताते हैं इस किस तरह बनाया गया है इनको। देखिए दोस्तों इसमें क्या खबर लिखी है कि टोक्यो ओलंपिक में दिया जाने वाला मेडल काफ़ी खास होगा इस बार। देखिए इस बार पहली दफे इन मेडल को पुराने इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स को रिसाइकल कर बनाया गया है, यानी इन मॉडल्स को लोगों द्वारा दान किए गए पुराने सामानों से रिसाइकल कर बनाया गया है। जापान के लोगों ने इसके लिए करीब बासठ लाख पुराने फ़ोन दिए हैं, यानी आप जान सकते हैं इनको फ़ोनों को दान करके उसको रिसाइकल करके उनसे बनाएगा, ठीक है। साथ ही गोल्ड की बात करें तो करीब 32 किलो सोना, कितना 32 किलोग्राम सोना जमा किया गया है गोल्ड मेडल बनाने के लिए। तो आप समझ सकते हैं 32 किलो सोना इस पूरे मतलब इकट्ठे किए गए हैं ना। ओलंपिक में तीन तरह के मेडल बांटे जाते हैं, गोल्ड, सिल्वर, ब्रॉन्ज। ऐसे में लोगों को यह भी जानने की दिलचस्पी होगी कि आखिर एक गोल्ड की कीमत कितनी होती है। तो चलिए हम बताते हैं, आपको पता चलेगा ना कि यहाँ पर पहली बार क्या किया गया है कि रिसाइकल करके उनको बनाया गया और टोटल 32 किलो सोना भी इकट्ठा किया गया है मेडल्स को बनाने के लिए।
अब देखिए बात करते हैं कि गोल्ड मेडल की, तो बता दें इसकी वजन कितना होता है, पाँच सौ छप्पन ग्राम का ये गोल्ड मेडल होता है। देखिए ओलंपिक में जो खिलाड़ी गोल्ड मेडल जीतता है उसे मेडल का वजन कितना होता है, पाँच सौ छप्पन किलोग्राम होता है। वहीं सिल्वर का पाँच सौ पचास होता है और दोस्तों bronze medal की बात करें तो वो चार सौ पचास ग्राम का होता है। अब ऐसे में सभी को लगता होगा दोस्तों इस हिसाब से खिलाड़ी को मिलने वाला गोल्ड मेडल करीब दोस्तों अगर अगर देखिए अगर हम बात करें पाँच सौ छप्पन ग्राम का गोल्ड मेडल है दोस्तों, अगर उस पूरा गोल्ड का होगा तो इसे बेचा जाए तो लगभग छब्बीस लाख उनतीस हजार आठ सौ अस्सी रुपए मिल जाएंगे। मगर ऐसा बिल्कुल गलत है दोस्तों, आपका सोचना सोचना बिल्कुल गलत है कि भैया कि पाँच सौ छप्पन ग्राम का जो मेडल है वो पूरा का पूरा सोने का, तो पूरा का पूरा सोने का नहीं होता है। लेकिन ऐसा कुछ नहीं है, खिलाड़ी अगर अपना गोल्ड मेडल बेचने जाए तो उससे मात्र कितने रुपए मिलेंगे देख लीजिएगा, कितने, पैंसठ हजार नौ सात सौ नब्बे रुपए मिलेंगे, यानी लगभग पैंसठ हजार रुपए का ही आपका गोल्ड मेडल बिकेगा। क्यों? अगर आप ऐसा सोच रहे हैं क्यों भैया, तो आप सोच रहे हैं हाँ, कैसा, तो बता दें कि अगर गोल्ड मेडल का वजन पाँच सौ छप्पन किलोग्राम है तो इसमें इसकी इतनी कम कीमत क्यों है? क्योंकि आपको बता दें कि भैया केवल और केवल एक परसेंट लगभग गोल्ड होता है, ठीक है। मतलब कि सौ परसेंट मान लिया गोल्ड, एक गोल्ड मेडल लेता है उसमें सौ परसेंट में से केवल और केवल एक परसेंट ही क्या होता है, गोल्ड होता है, ठीक है। तो आपको बता दें कि गोल्ड मेडल का वजन कितना होता है, पाँच सौ छप्पन ग्राम होता है, जिसमें से सिर्फ छह ग्राम सोना होता है। क्या छह ग्राम सोना होता है? और आपको बता दें दोस्तों, और पाँच सौ पचास ग्राम क्या होता है, वो चांदी का होता है। मतलब कि सॉरी देखिएगा कि निन्यानवे परसेंट क्या होता है दोस्तों, चांदी होता है, और एक परसेंट ही उसमें क्या होता है, सोना होता है। इस हिसाब से अगर सोने की वैल्यू लगाएं तो अट्ठाईस हजार पाँच सौ और चांदी की पाँच सौ पचास ग्राम है तो कीमत कितनी, सैंतीस हजार दो सौ नब्बे। यानी इस हिसाब से अगर देखा जाए तो गोल्ड मेडल की पूरी कीमत लगभग पैंसठ हजार सात सौ नब्बे रुपए होगी, जिसमें से दोस्तों छह किलोग्राम का जो सॉरी छह ग्राम का जो गोल्ड होता है वो केवल सोने सोने की प्लेटिंग की जाती है, ऊपर से मतलब कि सोना दिखे, बाकी सब क्या होता है चांदी का होता है पाँच सौ पचास ग्राम, ठीक है। तो जबकि जो bronze medal होता है चार सौ पचास ग्राम का होता है, ठीक। तो ये चीज आप याद रखें, यानी कि सोने में कितना होता है, केवल एक परसेंट ही सोना होता है, बाकी नाइन्टी नाइन परसेंट का होता है चांदी होता है। और उसकी कीमत भी आप लोग अच्छे समझ गए होंगे कितना है, अगर बाजार में बेचते हैं तो पैंसठ हजार सात सौ नब्बे रुपए का होगा, ठीक है। तो ये चीज आप समझ गए होंगे। चलिए आगे देखते हैं। अब देखिए एक चीज और जानिए कि देखिए इनको खास कवर में मेडल दिया था। जब देखिए अब जब आपने इन मेडल की कीमत जान ली तो बता दें कि टोक्यो ओलंपिक में इन मेडल को खास बॉक्स में रखकर दिया जाएगा, ठीक। इन बॉक्सों को लकड़ी से बने एक खास खोल में रखकर दिया जाएगा। ये काफी ट्रेडिशनल और मॉडर्न डिजाइन पर बनाया गया है, इसे जापानी डिजाइन द्वारा बनाया गया। हर बॉक्स का पैटर्न अलग है और उन्हें लकड़ी से काट कर बनाया गया, मतलब जिसमें हम रखेंगे, जैसे हम रिंग लेते हैं दोस्तों तो उसके लिए कवर दिया जाता है, ठीक उसी तरीके से मेडल्स के लिए भी एक कवर दिया जाएगा, ठीक है। अब देखिए दोस्तों अगर हम दूसरे मेडल की बात करते हैं जो silver medal है, आपको दिख रहा होगा, ठीक। अब silver medal की अगर बात करते हैं दोस्तों, इसमें हमें क्या मिलता है, कितना ग्राम सिल्वर होता है, तो उसके बारे में अगर हम बात करना चाहें आपसे, देखिए दोस्तों कि जैसे कि आपको पता है कि जैसे कि गोल्ड पूरी तरह गोल्ड नहीं होता, उसी तरीके से दोस्तों silver medal भी पूरा सिल्वर का नहीं होता, इसमें भी दूसरी धातुओं का मिलावट होता है। देखिए silver medal में बानवे पॉइंट फाइव परसेंट सिल्वर और सेवन पॉइंट फाइव परसेंट कॉपर होता है। इसकी कीमत लगभग बाईस हज़ार रुपये होती है। मतलब कि अगर आप silver medal बेचने आते हैं दोस्तों तो आपको लगभग बाईस हज़ार रुपये भारतीय रुपये मिल जाएंगे, ठीक है। और डॉलर में तो इसकी कीमत बहुत कम हो जाएगी, ठीक है। आपको पता है कि लगभग सत्तर से पचहत्तर रुपये का एक डॉलर होता है, ठीक है। तो मतलब अगर आप silver medal पाए हैं दोस्तों तो आप अगर इसे बेचते हैं, ठीक है, तो इसमें केवल बाईस हज़ार रुपये आपको मिलेंगे। silver medal में दोस्तों सिल्वर और कॉपर का मिक्सचर होता है, ठीक है। अब बात करते हैं दोस्तों जो आपका bronze medal होता है, bronze medal के बारे में थोड़ा बात कर लेते हैं। देखिए दोस्तों जो तीसरा हमारा मेडल होता है bronze medal, ठीक है, रियो ओलंपिक, जैसे ये रियो ओलंपिक का दिखाया गया है दोस्तों, हम bronze medal की बात करते हैं, ठीक है। तो bronze medal की कीमत क्या होती है इसके बारे में अगर हमको बताना चाहें दोस्तों तो आपको पता होना चाहिए। जिस प्रकार से देखिए आपको बता दें, देखिए हमने देखा कि सोना, स्वर्ण पदक भी पूरा सोने का नहीं होता है और सिल्वर पदक भी पूरा सिल्वर नहीं होता। उसी प्रकार से देखिए bronze medal में सत्तानवे percent copper, two point five percent zinc और देखिए पॉइंट फाइव परसेंट टिन होती है, जिसकी कीमत तीन सौ पंद्रह रुपए। देखिए बहुत ही कम कीमत भैया bronze medal की, बहुत ही कम कीमत, कितना तीन सौ पंद्रह रुपए मात्र, ठीक, कितने रुपए, तीन सौ पंद्रह रुपए मात्र ही इसकी कीमत होती है, ठीक है। तो आपने देख लिया कि gold medal की कीमत कितनी भैया, कितना सोना होता है, चांदी में कितना चांदी होता है, और जो आपका bronze medal है इसमें कितना ब्रॉन्ज होता है दोस्तों, इसके बारे में आपने देख लिया होगा। मगर एक चीज़ क्या आप जानते हैं कि भैया मान लिया कि ओलंपिक में बहुत सारे आ, मतलब लोग भाग लेते हैं, तो उसमें क्या तीन को ही कुछ मिलता है, उसके बाद दोस्तों कुछ मतलब जो बचते खिलाड़ी उनको भी कुछ दिया जाता है, फिर उन्हें ऐसे ही खाली हाथ वापस लौटा दिया जाता है, या फिर उनको कोई सर्टिफिकेट दिया जाता है, कुछ दिया जाता है या नहीं दिया जाता। तो उसके बारे में अगर आपको बताना चाहें तो चलिए बताते हैं कि उनको क्या मिलेगा जो मतलब कि इसमें तीन पोजीशन पर नहीं आते हैं। देखिए दोस्तों एक चीज़ आपको बता दें कि मान लिया दोस्तों बहुत सारे एथलीट भाग भाग लेते हैं, जैसे भारत से बहुत सारे लोग जाते हैं, ठीक है। अब देखिए एथलीट तो केवल पदक ही नहीं मिलते, बल्कि ओलंपिक में नंबर एक से लेकर आठ तक, मतलब कि आप स्पर्धा में भाग लेते हैं तो एक से लेकर के अगर आपके आठवीं rank, देखिए तीन तक तो आपको पता मेडल मिलते हैं। अब जो जिनको तीन तक मेडल मिलता है उनको भी सर्टिफिकेट तो मिलेगा, डिप्लोमा मिलेगा दोस्तों, ओलंपिक का डिप्लोमा मिलता है। उसके अलावा मतलब लास्ट के पांच और ले लिए जाते हैं, मतलब तीन जो rank होती है उसके बाद पांच को और जोड़ा जाता है, यानी आठ लोगों को दोस्तों क्या दिया जाता है, ओलंपिक का डिप्लोमा दिया जाता है। आप देख सकते हैं कि देखिए ओलंपिक में नंबर एक से लेकर आठ तक रहने वाले खिलाड़ियों को ओलंपिक डिप्लोमा दिया जाता है, बाकी एथलीट्स को पार्टिसिपेशन का सर्टिफिकेट भी जाता है। मतलब जो देखिए आठ तक का क्या होता है, उन्हें डिप्लोमा दिया जाता है, बाकी को क्या दिया जाता है, एक सर्टिफिकेट दिया जाता है भैया आपने ओलंपिक में पार्टिसिपेट यानी भाग लिया है दोस्तों, ठीक है। तो ये चीज़ें आपने देखा। अब एक चीज़ और आपको बताना चाहते हैं, थोड़ा सा समझिएगा, ठीक है, क्योंकि देखिए एक एक जानकारी आपके लिए बहुत अच्छी है, क्योंकि आप कहीं पहले क्या सोच रहे हो कि भैया पूरा गोल्ड का होता है तभी वहाँ ओलंपिक में दिया जाता होगा, तो ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। चलिए कुछ और आपको बताना चाहते हैं।
अब देखिए इन तीनों के स्थान कैसे डिसाइड किया गया, तो एक चीज़ आपको बता दें, ओलंपिक मेडल की कीमत आप जान चुके हैं, ठीक है। अब देखिए bronze medal कॉपर से बनाया था, आपको पता है कि जो कि पीरियोडिक टेबल आपको पता होगा, अगर आपने केमिस्ट्री पढ़ी होगी पीरियोडिक टेबल आप जानते होंगे, तो पीरियोडिक टेबल में क्या होता है दोस्तों, सबसे ऊपर पाया जाता है, ठीक है। ये सुलभ तत्व मतलब बहुत आसानी से मिल जाता है, इसीलिए इसको तीसरे स्थान पर रखा गया, समझिएगा, ये बहुत आसानी से मिल जाता है इसीलिए इसको तीसरे स्थान पर रखा गया। वहीं दोस्तों अगर बात करते हैं सिल्वर कॉपर से पीरियोडिक टेबल से नीचे आता है, जो सिल्वर दोस्तों वो इन, इनके जो है इनसे जो है नीचे आता है, ठीक है, और ये कॉपर से ज़्यादा दुर्लभ होता है, मतलब जैसे कॉपर आसानी से मिल जाएगा उससे थोड़ा सा इस, इसे पाने में थोड़ा कठिनाई होगी, ठीक है, इसलिए इसको दूसरे स्थान पर रखा गया। जबकि गोल्ड दोस्तों अधिकतम दुर्लभ धातुओं में से एक है और इसीलिए इसको पहले स्थान पर रखा गया है, ठीक है। तो देखिए आप सब कुछ समझ चुके हैं। देखिए एक क्वेश्चन आपसे करेंगे कि आपको बताना है दोस्तों कि भारत में जो सात मेडल मिले हैं, ठीक है, सात मेडल इस बार मिले हैं, उस मतलब ये सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन है ओलंपिक का। इसके पहले का जो सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन था कितने ओलंपिक मेडल का था और कहाँ का था, अगर आपको दोबारा बता दें आपको कि मतलब इस बार सात मेडल मिले हैं मेडल, ठीक है, और इसके पहले इससे अच्छा जो इस जिसको मतलब ये ब्रेक किया गया है, इसके पहले का जो सबसे सर्वश्रेष्ठ ओलंपिक था दोस्तों वो कौन सा था और कितने मेडल उसमें मिले थे, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, और अपने पसंदीदा खिलाड़ी का हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए कि आपका पसंदीदा खिलाड़ी कौन रहा है इस ओलंपिक में, ठीक है। तो दोस्तों मिलते हैं हम आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आपसे यही कहेंगे कि मतलब कि वीडियो देखते रहिएगा और चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि दोस्तों चैनल पे आपको बहुत कुछ ऐसी चीज़ें मिलेंगी जो कि आपको आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होंगी। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।